नमस्कार दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस चैनल Maurya Guru Academy पर। दोस्तों, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, मगध यूनिवर्सिटी के सेशन सत्रह बीस पार्ट थ्री के सभी स्टूडेंट्स के लिए, सभी छात्र छात्राओं के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल के आया हुआ है। कॉलेज से दोस्तों, कॉलेज से जुड़ी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताने वाला हूँ और कॉलेज से जुड़ी इन्फॉर्मेशन जो निकल के आया हुआ है, इसमें इस वीडियो में पूरी जानकारी दिया जाएगा, क्योंकि कॉलेज आप लोग के लिए गए गए हुए थे और कॉलेज से जो इन्फॉर्मेशन मिला है आज इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी दी जाएगी। काफ़ी लंबे समय से मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ सेशन सत्रह बीस पार्ट थ्री रिजल्ट को लेकर, क्योंकि रिजल्ट को लेकर कोई ऐसा सूचना नहीं मिला था, लेकिन आज कुछ इन्फॉर्मेशन मिला है, इसलिए आप लोगों को बताऊँगा, इस वीडियो में शेयर करूँगा आपके साथ। इस वीडियो को देख रहे हैं तो एंड तक वीडियो को बने रहिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और चैनल पर न्यू यूजर तो Subscribe कर लीजिएगा कि आने वाली पल पल की अपडेट जो है इसी तरह मिलता रहे। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा सेशन सत्रह बीस पार्ट थ्री के रिजल्ट को लेकर वो तो बात आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग जितने भी स्टूडेंट्स जो बीएड फर्स्ट सेकेंड फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स जो होंगे, आप जिनको भी जानते होंगे BEd first year second year के स्टूडेंट्स जो भी होंगे, आप लोगों का बीएड फर्स्ट ईयर का जो परीक्षा डेट है जारी कर दिया गया है, ठीक है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। और इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ, ठीक है, इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ क्योंकि बीएड फर्स्ट ईयर का जो परीक्षा डेट है जारी हो गया है, परीक्षा का डेट जो है दस तारीख रखा गया है, ठीक है। और आप लोग देख सकते हैं, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ, आप लोग जाके देख लीजिएगा और ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं सत्रह बीस पार्ट थ्री रिजल्ट को लेकर क्या इन्फॉर्मेशन मिला है कॉलेज से, चलिए बात करते हैं, आपको बताते हैं। दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कॉलेज की तरफ से जो कॉलेज के आधिकारिक हैं, जो प्रिंसिपल हैं, उन्होंने ये जानकारी दिया है, क्योंकि कॉलेज के प्रिंसिपल से डायरेक्टली बात करके आ रहे हैं और आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में कॉलेज के प्रिंसिपल ने ये बोला है कि मैंने उन आ, हमने उनसे बात किया, हमारी टीम भी गई थी, हम भी गए थे और उनसे बात की है कि सर जो टीआर है सत्रह बीस पार्ट थ्री का रिजल्ट है, जो बहुत से ऐसे छात्र हैं, थर्टी परसेंटेज फोर्टी परसेंटेज छात्र ऐसे हैं जिनका रिजल्ट अभी तक शो नहीं कर रहा है वेबसाइट पर, और किस कारण शो नहीं कर रहा है सर, इसका मतलब क्या है, क्यों नहीं शो कर रहा है, इसका रीज़न क्या है। तो उन्होंने ये बताया कि देखिए यूनिवर्सिटी क्या है कि जल्दबाजी में रिजल्ट जो है जारी किया था। ध्यान से मेरी बात को, इस वीडियो को सुनिएगा, समझिएगा कि कॉलेज के प्रिंसिपल ने क्या बोला था, बात को आप लोग नोट करिएगा। उन्होंने ये कहा कि जल्दबाजी में यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट आपका वेबसाइट पर जारी कर दिया, ठीक है, जिसके कारण जल्दबाजी के कारण जिसके कारण जो है कुछ छात्रों का रिजल्ट जो है शो कर रहा है और कुछ छात्रों का रिजल्ट जो है नहीं शो कर रहा है। इसके कारण जो है उसको लेकर सुधार की मांग की जा रही है कि सुधार हो, ठीक है। बहुत सारे छात्रों ने सुधार की मांग की है, बहुत सारे छात्रों ने मतलब उम्मीद लगा के रखे हैं कि रिजल्ट हमारा जारी हो जाएगा, शो होगा। तो उन्होंने ये बताया कि आपका जो रिजल्ट जो है छात्रों का फिर से नया अपडेट किया जाएगा, जिसके कारण आप लोगों को टी बताया गया है कि टीआर का वेट करें। टीआर जब आएगा तो हम उसके कारण आपका सुधार जो रिजल्ट है करेंगे और उसके कारण जो है आप लोगों का फिर से रिजल्ट जो है सुधार होगा। ठीक है, मैंने उनसे पूछा कि सर टीआर कब तक आएगा, इसका कोई डेट है बताइए, फिक्स डेट हमें बताइए, कंफर्म करिए सर कि टीआर कब तक आएगा। उन्होंने ये भी बताया कि देखिए टीआर जो है मात्र 10 से 12 दिन के अंदर में टीआर जो है हमारे कॉलेज में आ जाएगा। जी हाँ, मतलब सभी कॉलेज में मगध यूनिवर्सिटी के जो भी अंडर में कॉलेज आते हैं उसमें टीआर आ जाएगा। टीआर आने के बाद उसके बाद यूनिवर्सिटी टीआर भेजेगी, उसके बाद जो है हम उस पर चेक करेंगे किन किन छात्रों का क्या क्या गड़बड़ी है, जिनका गड़बड़ी रहेगा उनका रिजल्ट जो है अपने माध्यम से सुधार करके उनको जारी कर दिया जाएगा वेबसाइट पर फिर से। ठीक है, ये सभी जानकारी कॉलेज के प्रिंसिपल ने देते हुए यहीं से वीडियो यहीं से समाप्त किया और उन्होंने कहा कि आप लोग 10-12 दिन वेट कर लीजिए टीआर आने का। जो आप लोगों का टीआर आएगा तो 10-12 दिन के बाद आप लोगों का जो है सुधार फिर से किया जाएगा और उसके बाद रिजल्ट आप लोगों का वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया इस वीडियो का माध्यम से क्या आप लोगों को जानकारी मिली है। हालांकि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, थोड़ा बहुत आप लोगों को जो जानकारी निकल के आया था कॉलेज से वो मैंने आपके साथ शेयर किया। अब यहीं से वीडियो समाप्त करता हूं, क्योंकि मैं आप लोग बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कर रहे थे कि सर वीडियो नहीं बना रहे, वीडियो नहीं बना रहे, तो मैं वीडियो इसलिए नहीं बना रहा था क्योंकि रिजल्ट को लेकर कोई भी ऐसी नई अपडेट, नई सूचना नहीं आ रहा था और वीडियो बनाया। आज कुछ नया अपडेट मिला, प्रिंसिपल की तरफ से जानकारी मिला, कॉलेज के प्रिंसिपल से कुछ जानकारी मिला, तो इसीलिए इस पर मैंने आप लोगों को आपके सामने ये इन्फॉर्मेशन शेयर किया। ठीक है, तो आप लोगों को हालांकि वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को शेयर करना, लाइक करना मत भूलिएगा सभी छात्रों के साथ, जितने भी छात्र हैं शेयर करिएगा सभी छात्रों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा। और किसी भी तरह का देखिए आप जो स्टूडेंट से मार्कशीट का इंतजार कर रहे थे कि सर मार्कशीट कब तक आएगा कॉलेज में, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा सभी छात्रों को कि मार्कशीट जो है अभी इसका लेकर कोई भी नया नोटिस जारी नहीं किया गया है और ना ही कोई अपडेट आया है यूनिवर्सिटी से। जैसे ही आएगा हम सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड कराएंगे और आपको सबसे पहले सूचना देंगे। ठीक है, तो आप लोग वेट कर लीजिए मार्कशीट का, अभी तक कोई ऐसा मार्कशीट का अपडेट नहीं आया है। तो यदि अगर आपको अगर आपको कोई कहता है कि मार्कशीट आएगा इतने दिन में चाहे उतने दिन में, तो आप विश्वास मत करिएगा, क्योंकि अभी तक कोई भी नया ऐसा कोई नोटिस जारी नहीं हुआ है। तो जब होगा तो आपको सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो यहीं से वीडियो समाप्त करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय वंदे मातरम।